अब इकितमे तलते हैं इह यह जाल जाल गी है गी में 120 रुपे केजी 120 रुपे किलो अधि शुद माल देता हूं शुद माल है बिल्कुल है महाराश्ट का गी है माकोस चीन जुगा कलर देख कितना गूल्डन ब्राउन आ गया इसका अब तो बिल्कुल सुनेरी काली करते हो मतलब गोल्टन ब्राउन बिल्कुल कड़क जली बिल्वा कलरी जली बिए कोई भी कलर नहीं डालते हैं अब है पूरा पैटर डाल दूए हम यह ने पैटर रेडी कर दिया है यह बनने जारी जली लिए एक के बाल एक एक और लेर आएगे एक साइड पूरा कलर ले लिया है इनने गोल्डन ब्राउन हो गई है एक लेवल उपर जो ग्रेड जो पूरी तरह से पकी और ऐसा लग रहा है अब यह कोई भी कलर ने इसके अंदर कि बहुत शांदा थिक नहीं है कि अब यह जली भी पूरी दर राटी हो गई है चास्नी मेटी पोने के बाद बहुत सही जो एक्स्ट्रा चास्नी होती है तो बना रखा है जिसे सारी चास्नी अंदर चल जाती है और जितनी चास्नी के ज़रत है जली भी को उतनी ही यह सोक करती भी एकन तो मेट साथ गरूप है जो कि जली भी कर रहे है तो कैसी लग तो चनली की बिए बहुत बड़ी आँ मोझारी है ही जम्हा इस अदम सोग। कि यहां पर देख लिए कितना क्राउड है यहां पर पोड़ा के मार्केट में लोकल मार्केट है यहां का जबर्दस भीड़े और साथ में जली सतीज जी की घर्मा गरम जली भी यहां और बनाते कहीं में हैं जालना माकोषगी में जालते हैं एक सो बीज रुपे किलो शुद माल है कलर भी एड़ नी करते हैं हां कलर नहीं जालता हुआ है यहां हेल्थ खराब होती है नुक्षान होता है पप्रिक पैसा देखेंगे तो माल बढ़िया दो उसको हुआ है तो अब देज करते हैं जलीभी गर्म है करारी है और अपसे बड़िया बात में नैट्रल है तो इसम्पल है आप आये टेस्ट करें और बहुत बढ़िया को आदे बनास्तवती कीम मनाते हैं एक सो बीस रुपे किलो है आये और टेस्ट करें तपूरगा के लोकल मार्केट में एंट्री होते ही आपको जब मार्केटर बस्ट्रेंड के पास वोल्ड बस्ट्रेंड के पास वाफी मिल देंगे ये